शिवलिंग पर बेलपत्र सीधा चढ़ाते हैं या उल्टा, क्या है नियम? पंडित जी से जानें सही विधि मंत्र। भगवान शिव का प्रिय माह सावन 22 जुलाई से प्रारंभ हो गया है। श्रावण मास में भगवान भोलेनाथ की पूजा करने से मनोकामनाएं पूरी होती हैं। देवों के देव महादेव को प्रसन्न करने के लिए शिव भक्त हर वो उपाय करते हैं जिनका वर्णन शास्त्रों में बताया गया है। उनमें से एक सबसे सरल उपाय है बेलपत्र चढ़ाने का। कहा जाता है कि बेलपत्र भगवान शिव को बहुत प्रिय है, उसके बिना शिव जी की पूजा अधूरी मानी जाती है। सावन, शिवरात्रि, प्रदोष, सोमवार के आदि के व्रतों में तो बेलपत्र चढ़ाना अनिवार्य माना जाता है। शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करने से भोलेनाथ को शीतलता मिलती है। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने का सही तरीका क्या है? बेलपत्र अर्पित करने का मंत्र क्या है? नंबर एक, शिवजी को कैसे चढ़ाएं बेलपत्र? सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि बेलपत्र में तीन पत्तियां होती हैं। यदि आप भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित करते हैं तो उसमें तीन पत्तियां होनी ज़रूरी हैं, अन्यथा वह अपूर्ण माना जाएगा। बेलपत्र का चयन करते समय इस बात का ध्यान रखें कि उसकी पत्तियां कटी फटी ना हो और उस पर किसी प्रकार के दाग धब्बे ना हो। बेलपत्र ताज़ा होना चाहिए, यह मुरझाया हुआ ना हो। नंबर दो, बेलपत्र ना हो तो क्या करें? यदि आप शिव मंदिर गए हैं और आपके पास बेलपत्र नहीं है तो परेशान ना हो। शिवलिंग पर पहले से अर्पित बेलपत्र को उठाकर पानी से साफ कर लें, फिर उसे शिवजी को अर्पित कर दें। एक बार अर्पित किए गए बेलपत्र को दोबारा भी उपयोग में ला सकते हैं, वह जूठा नहीं माना जाता है। नंबर तीन, शिवलिंग पर कितना बेलपत्र चढ़ाना चाहिए? पूजा के समय आप शिवलिंग पर बेलपत्र पाँच, ग्यारह, इक्कीस की संख्या में चढ़ा सकते हैं। बेलपत्र पर राम नाम अंकित करके शिव जी को अर्पित करेंगे तो भोलेनाथ बहुत प्रसन्न होंगे। नंबर चार, बेलपत्र चढ़ाने का मंत्र क्या है? नमो बिल्मिने च कवचिने च नमो वमिर्णे च वरुथिने च नमः श्रुताय च श्रुतसेनाय च नमो दुन्दुभ्याय च हनन्याय च नमो घृष्णवे। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हमेशा खुश और स्वस्थ रहे और हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।